सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो हमने एक वीडियो बनाया था कल ही कि fee structure of all polytechnics in Pune, मतलब पुणे में जितने भी polytechnics हैं सारे कॉलेजेस का हमने Fee Structure बताया था। ओपन के लिए कितना होगा, कैटेगरी के लिए कितना होगा। उसके बाद उस वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट्स आए, ये डिस्ट्रिक्ट का बताओ सर, वो डिस्ट्रिक्ट का भी बताओ, इसका बताओ, उसका बताओ। कुछ लोग बोल रहे ठाणे का बोल, ठाणे का बताओ बोल रहे, कुछ लोग Mumbai का बोल रहे हैं। तो मैंने डिसाइड किया है कि सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट का मैं बता दूंगा एक एक करके, ठीक है। हर एक डिस्ट्रिक्ट के ऊपर एक वीडियो ज़रूर आएगा, तो आपको वेट करना है, अभी तक आपका डिस्ट्रिक्ट नहीं आया है तो। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं fee structure of all polytechnics in Mumbai. तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर Mumbai में दो डिस्ट्रिक्ट होते हैं, एक Mumbai सिटी होता है और दूसरा Mumbai सबअर्बन। तो दोनों के दोनों एक ही वीडियो में हम इंक्लूड किए हैं, बराबर। तो आपको ज़रूरत नहीं कि इस डिस्ट्रिक्ट की इस डिस्ट्रिक्ट, तो Mumbai बोले तो Mumbai सिटी और Mumbai सबअर्बन दोनों इसमें इंक्लूड हो चुके हैं, बराबर। तो यार वीडियो को लाइक फटाफट करना है, क्योंकि यार ये मुझे रिसर्च करना पड़ता है, बहुत सारे इधर उधर से देखना पड़ता है और ऑथराइज्ड इन्फॉर्मेशन आपके सामने पहुंचाना पड़ता है। तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और चैनल को subscribe नहीं किया तो फटाफट कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं, ओके। तो सबसे पहले हम देखते हैं डिस्ट्रिक्ट Mumbai सिटी, बराबर। जैसे कि मैंने बोला Mumbai का नाम लेते ही दो डिस्ट्रिक्ट आते हैं, Mumbai सिटी और Mumbai सब। तो पहले देखते हैं Mumbai सिटी, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो। तो उसके अंदर हम कॉलेज का नाम देखते हैं सबसे पहले, बराबर। उसके बाद देखेंगे ट्यूशन फी, डेवलपमेंट फी और टोटल फी। जैसे कि आप लोग जानते होंगे या फिर नहीं जानते हो तो मैं आपको बता दूं, टोटल फी जो मैं बताता हूं वो एक साल का होता है, बराबर। क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स यार बाद में आते हैं नीचे, सर ये एक सेमेस्टर का फीस है या एक साल का है या फिर तीन साल का है। फीस जब भी कोई भी आपको बताता है तो वो एक साल का होता है, पर ईयर। तो यहाँ पे मैंने स्पेसिफिकली लिखा है कि आपको डाउट नहीं होना चाहिए कि फीस पर ईयर एक साल का, ठीक है। तो I think ये डाउट अभी कोई नहीं पूछेगा कमेंट में, बराबर। तो सबसे पहला कॉलेज है kj somaiya। इस कॉलेज के बारे में और इसमें जितने भी कॉलेजेस हैं, बहुत सारे कॉलेजेस का हम सेपरेट वीडियो बना चुके हैं अपने चैनल पे। मतलब kj somaiya polytechnic का वीडियो हमारे चैनल पे सेपरेट अवेलेबल है, जिसमें मैंने कॉलेज के बारे में सारी की सारी जानकारी दी है। कॉलेज कैसा है, कितना कट ऑफ होता है, ऑटोनोमस है या नॉन ऑटोनोमस है, Fee Structure वहाँ पे भी हमने डिस्कस किया था। लेकिन इस वीडियो में हम सेपरेट सिर्फ Fee Structure देखने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे हैं सर कॉलेज सिलेक्ट करना है लेकिन फीस बताओ, फीस बताओ, फीस बताओ। इसलिए मैंने डिसाइड किया यार Fee Structure के बारे में सिर्फ वीडियो। तो आप हमारे जो प्ले लिस्ट है अनएडेड polytechnics की या फिर गवर्नमेंट polytechnics की, जिसमें हम हर एक कॉलेज पे सेपरेट वीडियो बनाए हुए हैं, वो चेकआउट ज़रूर कर सकते हो, बराबर। तो देखते हैं यार, ट्यूशन फीस कॉलेज का 93,000 है और 11,000 है डेवलपमेंट फी। और मैं आपको बता दूं ये एक गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है और ये ऑटोनॉमस कॉलेज है, बराबर। तो एम एस बी टी के अंदर नहीं आता है। एक ही इसका फीस देखिए, ये फीस किस कैटेगरी के लिए होगा रे? I think आपको समझ में आ गया, वो ओपन कैटेगरी के लिए टोटल फीस है। कौन सी कैटेगरी है?
ओपन कैटेगरी। और सर अगर कैटेगरी में हम किसी और कैटेगरी में आते हैं तो आपको खुद को पता होगा, अगर आप ओपीसी ओबीसी में आते हो तो 50% ये ट्यूशन फी में आपको डिस्काउंट मिलता है, बराबर। अगर आप एस सी एस टी में आते हो तो आपको 100% ट्यूशन फी में डिस्काउंट मिलता है, तो आपको सिर्फ इतना ये वाला कॉलम का फीस भरना पड़ता है। किसके लिए? जो 100% डिस्काउंट में आते हैं, जैसे कि टी एफ डब्ल्यू स्कीम हो गया, एस सी एस टी या फिर एन टी हो गया, जिनको नॉन क्रीमी लेयर वगैरह जिनके पास है कास्ट वैलिडिटी, बराबर, तो वो रिजर्वेशन में आते हैं, ठीक है। तो ओपन की हम बात करते हैं, सबको पता चलना चाहिए उनको कितनी फीस भरनी है, बराबर। तो mh Saboo Siddique polytechnic diploma का है ये डिप्लोमा का जो कॉलेज आप गूगल पे डालोगे ना तो उसका एग्जैक्ट लोकेशन आप, आपको मिल जाएगा इंटरनेट पे, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि लोग कहाँ पर है कि ये पूछने की ज़रूरत नहीं है, बराबर। तो इसका है sixty five thousand tuition fee, six thousand eight hundred development पे टोटल बन जाता है seventy two thousand. Vidyalankar polytechnic उसके बाद उसका है सिक्सटी वन और ये दोनों का प्लस करेंगे तो ये कितना बन जाएगा सिक्सटी एट थाउजेंड, बराबर। मैं मोटा मोटा फीस बता रहा हूँ, अभी कुछ और फीस होता है जैसे एग्ज़ाम फ़ी हो गया या फिर उसका आपका कॉलेज में जो भी फैसिलिटी होता है उसका भी वो फीस ले सकते हैं, बराबर। लेकिन जो मेन फीस होता है वो कितना होगा सर, हज़ार दो हज़ार रुपये इसके ऊपर आपको ज़्यादा देना हो सकता है, बराबर। लेकिन मोटा मोटा आपको समझ में आ जाएगा कितना फीस है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। जैसे कि अगला कॉलेज है मराठा मंदिर Baba Saheb Gawade institute of technology, इसके अंदर पॉलिटेक्निक भी है, बराबर। तो यहाँ पर ट्यूशन फी बन जाता है सिक्सटी थ्री थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड के आसपास डेवलपमेंट फी है, टोटल आपका सिक्सटी नाइन थाउजेंड बन जाएगा, बराबर। उसके बाद Kala Vidya Mandir institute of technology Mumbai, उसमें है पॉलिटेक्निक के लिए फोर्टी फाइव थाउजेंड और ये फोर फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ये बन जाता है फिफ्टी थाउजेंड के आसपास। और मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, ये पिछले साल का Fee Structure है, हो सकता है इसमें फीस बढ़ गई हो, तो ऐसा नहीं बोलना सर आपने तो पचास हज़ार बोला था, यहाँ पे तो आए तो पचपन हज़ार है सर। मैं अभी आपको क्लियर कर देता हूँ, हज़ार दो हज़ार चार पाँच पाँच दस परसेंट इधर उधर फीस हो सकता है, क्योंकि ये पिछले साल का है। आप तो लोग जानते ही होंगे यार, हर साल कॉलेज अपनी फ़ीस बढ़ाता है थोड़ी थोड़ी करके, लेकिन इतनी नहीं बढ़ाता कि पचास का एक लाख तो नहीं होगा, बराबर। लेकिन पचास का पचपन हज़ार, बावन हज़ार, तिरपन हज़ार हो सकता है, बराबर। तो इतना तो मार्जिन आपको मान के चलना है। ओके ओके सर समझ गए, आगे बढ़ो। अब वो, वो डिस्ट्रिक्ट का बात खत्म हो गई। अब देखते हैं Mumbai सब अर्बन डिस्ट्रिक्ट देखते हैं, बराबर। उसके अंडर कौन से कौन से कॉलेज आते हैं वो भी देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ, श्री विले पार्ले केलवानी मंडल्स श्री भागूबाई मफतालाल पॉलिटेक्निक, बराबर। इसका ट्यूशन फी है एक लाख चौदह हज़ार रुपये। ओ my God, सबसे ज़्यादा है इसका अभी तक जो मैंने देखा है ना, बहुत ज़्यादा फीस है पर ईयर। ओके, और चौदह हज़ार डेवलपमेंट फ़ी है, बराबर। तो एक लाख उनतीस हज़ार। तो I think अगर इतना ज़्यादा फीस है तो कॉलेज भी उतना ही डिमांड में होगा। I hope, हाँ, मुझे इस कॉलेज के बारे में डिटेल में जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसके ऊपर रिसर्च कीजिए। तो कॉलेज का इतना ज़्यादा फीस कब रख सकता है कॉलेज, क्योंकि कॉलेज का उतना ज़्यादा डिमांड होगा, ऑटोनॉमस होगा या फिर डिमांड होगा ज़्यादा, ज़्यादातर बच्चे उस कॉलेज में, या फिर पुराना होगा, बराबर। अभी विले पार्ले का नाम सुनते ही हमको एक बात तो समझ में आती है, कॉलेज तो पुराना ही होगा, बराबर। तो one lakh twenty nine thousand एक साल का फीस है, बराबर। तो आगे देखते हैं Navjeevan education societies polytechnic Mumbai, तो उसका है फोर्टी टू थाउजेंड और इसका है four thousand two hundred and seventy three development fee है। तो टोटल बन जाता है, ये दोनों को आपको जोड़ देना होता है, बराबर, फोर्टी सेवन थाउजेंड एक साल का आपको फीस यहाँ पर भरना पड़ेगा। उसके बाद सर हम देखते हैं Jhagdu Singh charitable trust THAKUR POLYTECHNIC, अच्छा ये भी काफ़ी फेमस कॉलेज है और इसका जो है ट्यूशन फी है सेवेंटी सिक्स थाउजेंड और डेवलपमेंट फी है एट थाउजेंड और टोटल बन जाता है इसका एट्टी फाइव थाउजेंड। ओके, उसके बाद विवेकानंद एजुकेशन सोसाइटीज़ पॉलिटेक्निक, उसका है सिक्सटी थ्री थाउजेंड और प्लस करेंगे इसमें सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड तो ये बन जाता है सेवेंटी थाउजेंड, बराबर। तो गवर्नमेंट मतलब सॉरी जितने भी पॉलिटेक्निक है उसका मैंने कवर किया है इस वीडियो में। अगर कोई पॉलिटेक्निक यहाँ से मिस हुआ है और आप जानते हो उसका Fee Structure मैंने नहीं बताया तो comment section में ज़रूर पूछ लेना है आपको। और मैं आपको बता दूं ये जो Fee Structure है इसमें थोड़ा बहुत फर्क हो सकता है, इस साल में कॉलेज बढ़ा सकता है फीस, बराबर। कितना होगा, पाँच परसेंट दस परसेंट हो सकता है, फिर से बता देता हूँ, बराबर। और चैनल को अगर ने लाइक नहीं किया है, सॉरी चैनल को subscribe नहीं किया तो फटाफट कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करना है। क्यों? क्योंकि अगर सर वीडियो को हम लाइक करते हैं ना तो ये वीडियो ज़्यादातर ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचता है और आपको चैनल को सपोर्ट करते रहना है और मैं आपके साथ हमेशा के लिए यहाँ रेडी हूँ। तो यार यहाँ पे रुकते हैं, मिलते हैं एक और ऐसे ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।